Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Telegram अकाउंट को अपने laptop या computer में kaise login kare. अगर आप अपने Telegram को अपने laptop में यूज़ करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले आपको आ जाना अपने laptop या computer में। इसके बाद आपको कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। ब्राउज़र में आने के बाद अब यहाँ पर आपको सर्च करना है Telegram डेस्कटॉप। जैसे आप Telegram डेस्कटॉप सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले नंबर पर ये मिल जाएगा Telegram डेस्कटॉप। इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा आपका विंडो और उसका बिट। तो यहाँ पर आ जाएगा गेट Telegram फॉर विंडोज़ 64 बिट। आपका अगर 32 बिट का होगा तो यहाँ 32 बिट आ जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो Telegram डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है। बहुत ही छोटा सा है, केवल बयालीस एम बी का है, तो इसको डाउनलोड हो जाने दीजिए। तो देखिए ये डाउनलोड हो चुका है। अब आपको जाना है डाउनलोड्स में। अब इसको आपको इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करना तो आपको आता ही होगा, मैंने पहले से ही इसको दो तीन बार इंस्टॉल कर लिया है, लेकिन मैं आपको फिर से बता देता हूँ कैसे इंस्टॉल करते हैं। पहले इसको सेलेक्ट कीजिए, माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अब आपसे परमिशन मांगेगा तो यस कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपसे लैंग्वेज पूछेगा तो लैंग्वेज सेलेक्ट करके ओके कर दीजिएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट करने को बोलेगा तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए चले जाइएगा, फिर आपका Telegram इंस्टॉल हो जाएगा। तो मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, इस वजह से मैं इसको दोबारा से इंस्टॉल नहीं करूँगा। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको आ जाना है अपने डेस्कटॉप पर और यहाँ पर आपको Telegram ऐप मिल जाएगा। अगर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो यहाँ ये जो विंडोज़ का आइकन है इस पर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर रिसेंटली एडेड में आपको Telegram मिल जाएगा। अगर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो यहाँ से सर्च कर लीजिए Telegram, तो ये आ जाएगा। यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट मैसेजिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक क्यूआर कोड आ जाएगा। आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी login कर सकते हैं, जैसे आप व्हाट्सएप में करते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा Telegram में, वहाँ पर सेटिंग में जाना होगा, फिर डिवाइसेज में, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लिंक डिवाइस, और लिंक डिवाइस पर क्लिक करने के बाद आपको इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है और आपका Telegram login हो जाएगा। लेकिन इस वीडियो में मैं नंबर से आपको login करना सिखाऊंगा। तो यहाँ देखिए नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा login using your phone number, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अपना वो फ़ोन नंबर डाल देना है जिससे आपने Telegram अकाउंट बनाया हुआ है। तो यहाँ पर मैं अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके Telegram ऐप में एक छः डिजिट का ओटीपी आएगा, उसको आपको यहाँ पर डालना है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने Telegram ऐप में। तो आप Telegram ऐप को ओपन कीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं Telegram की ऑफिशियल चैनल की तरफ से हमें ओटीपी आ चुका है। यहाँ देखिए ब्लू टिक बना होगा, इसको आप ओपन कीजिए और इसमें आपको ये ओटीपी मिल जाएगा। तो इस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर दीजिए। मैं ओटीपी डाल देता हूँ नवासी पैंसठ पचपन। जैसे मैंने ओटीपी डाला तो आप देख सकते हैं मेरा Telegram अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो चुका है और जितने भी मेरे चैट्स हैं सब कुछ यहाँ पर शो कर रहा है। अब यहाँ से आप जिसको भी चाहे मैसेज कर सकते हैं। ये देखिए मैंने Telegram ओपन कर लिया, या जिस भी अकाउंट को आप ओपन करना चाहते हैं उसको ओपन कर सकते हैं। अगर आप इसको वाइट मोड में करना चाहते हैं तो यहाँ तीन लाइन पर क्लिक कीजिए और यहाँ देखिए नाइट मोड अभी चालू है तो इसको आप ऑफ कर दीजिए, अब ये ब्राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने Computer या Laptop me telegram अकाउंट को login कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।